नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है जी कमल नेगी और मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वाफ़त है दोस्तों अच्छे सची ने एक और एक्जाम का नोटिस निकाल दिया है तो दोस्तों बहुत ध्यान से सुनीगा अच्छे सची सैनेक्टरी इंस्पेक्टर एक्जाम इन नवूंबर 2017 सबसे बहुत करते हैं अज़र सीरियल नमबर एक नेम होता पोस्त किस पोस्त के लिए मेरा एक्जाम निकला है तो बोस्त का नाम है जी सैनेक्टरी इंस्पेक्टर की बोस्त के लिए एक्जाम निकला है जो कि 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 ईस Stitchची तीबड़ेंट आ जोबीसन नोंबर 2017 को मिरा एक्जाम होगा जो की मेरा एक्जाम 3 shift में होगा 1st shift, 2nd shift और 3rd shift तो पहली shift में मेरा जो exam का time है वो सुबह 9 बज़े से लेकर के 10.30 बज़े तक है और जिसके लिए reporting time 1.5 गंटा पहले लगा आगे चलिए आप तो 9-1.5 गंटा पहले 1.5 साल से लेकर के 1.5 बज़े तक का मेरा reporting time है और जिसके लेकर के 1.5 बज़े तक मेरा एक्जाम होगा फिर 2.0 shift की बात करें तो 2.0 shift का exam time है जी 2.5 गंटा पहले 11.12 बज़े तक मेरा reporting time है और 12 के बात 2 entry होगी और 2.5 बज़े मेरा exam होगा और 3.0 shift की बात करें sir तो 3.0 shift मेरे exam लगबक असे देट गंटा भेले मान लीजे धाई से लेकर ज़स्यादए साधे तीन बजे तक मेरा रिपोर्टिंग है और साधे पीम बजे मेरी परफ़टिंग बंद हो जाएगी और चार चार पांच बजे नगा एक्साम होगा, place as per admit card, अभी मेरा exam को place define नहीं है, जब मेरा roll number आएगा, तो roll number के time पर मुझे exam को place define होगा, then next बात करें जर, download of admit card, कि मैं आपना admit card कब से download कर सकता हूँ, तो admit card download करने की date है जी, 20 November 2017 आपना admit card download कर सकता हूँ, next बात करें सर, second एक और serial number है जी, selective inspector का ये एक और paper है, हर्याना अर्बन लोकल बोड़िस डिपार्टमेंट केंटर, इसका advertisement number है जी, 7 बटा दोजार 17, category number 19, और इसकी 22 बटा जी 25 नॉबंबर 2017, और इसमें भी सेम है, जब ऐसे ही 3 shift में exam होगा, पहली shift में 9 से 10 बजे तक, दूसरी shift में 12 से ले करके 2 बजे तक, और physical shift में 4 से ले करके साथे 5 बजे तक, इसका भी place अभी define नहीं है, जब मेरा row number आएगा, तो तब ही मुझे पता लगेगा, तो place के लिका हुआ है as per admin card, तो admin card के time पर ही मुझे exam का place पता लगेगा, और इस वाले, 7 बटे 27 वाली advertisement number के लिए, जो मेरा admin का download है, वो download date है जी, 21 November 2017 या उसके बाद मैं segment card को download कर सकता हूँ, तो इस paper में मेरा selection criteria क्या होगा, तो total selection criteria 225 मात्स का है, जिसमें से first teacher जी, return exam, return exam, और return exam इस पर इन्होंने बोला है, कि online computer based मेरा exam होगा, computer पर मेरा paper होगा, और इस paper में मेरे 100 question आएगे, 2 number का question होगा, तो ऐसे ही total मेरा 200 number का paper होगा, फिर बात करें सर्, इस paper में किस कि subject से question आएगे, तो उसके लिए और इस paper के लिए पहले है यह पास 90 minute का समय होगा, 95 minute में अपने हिसाब से time को manage करकी 100 question कर सकता हूँ, फिर बात करें सर्, किस कि subject से question आएगे, तो Math से कोशण आएंगे, tuMatch से कोशण आएंगे, Indi से कोशण आएंगे Indy और उसके बात दिए जर तो GK से कोशण आएंगे Maximum features GK की होगी GK में 3 टाइप की GK से कोशण आएंगे And then उसके बाद relevant subject Relevant subject मतलब sanitary के regarding question बो सकता है रिधारियना अर्बन लोकल पॉक्टे के Ein Ch crise और अगर माम लिजे अधर हो जातता है तो मेरा ये वाईपा व या-ई इंट्वी वईग्यिड वाईपा वईश्या मिरा 45 मंक्रस पंवाउ तो ऐसे टॉटल 225 मंक्रस में जाता है अगर आप इस exam lotus को पढ़ना चाहते हैं या फिर paper के टाइम पर आप अपना roll number डाउनलोड करना चाहते हैं 20 November को इसके अड़टाइजमेंट नमपर 6216 के लिए और 21 November को 7217 के लिए तो मैं किस website पर जा करके ऐसा कर सकता हूं तो website आजी www.hsse.gov.in www.hsse.gov.in पर जा करके मैं इस exam lotus को पढ़ सकता हूं या फिर मैं exam के टाइम पर अपना roll number डाउनलोड कर सकता हूं दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो आपको लाग रंग में लिखा एक सब्सक्राइब को बटन न चला रहा होगा अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक नीली घंटी का निशान न चला रहा होगा अगर आप उस पर क्लिक देंगे तो आप मेरी चैनल के साथ अप्टूब डेट रहेंगे ऐसे ही जैसे ही HSSC किसी इक्साम को नोटिस निका लेगा तो मैं आपको उसके उपर वीडियो बना करके दूँगा देखिए HSSC ने इक्साम को नोटिस आज ही निकाला है बत्तत्यास क मेरे नोटिस आप मेरे चैनल Khयोप सहचित तो में आपना करना सके प्याओर